हम जंग नहीं चाहते, हम लड़ाई नहीं चाहते, पर अगर किसी ने छेड़ा तो हिंदुस्तान आज पूरा तैयार खड़ा है। हम चाहते हैं हर देश में शांति हो, चाहे वो अफगानिस्तान हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे हिंदुस्तान हो, मानवता हर जगह पे है। पर किसी की मानवता को तोड़ने की कोशिश करेगा उसके लिए तो लड़ाई लड़नी पड़ेगी।
All India anti terrorist front के अध्यक्ष हैं M.S. BITTA साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सबसे पहले बिट्टा साहब, एक तरफ एयरपोर्ट पर आतंकवादी हमले का डर है, दूसरी तरफ माइनॉरिटीज हिंदू सिख खौफ में जीने को मजबूर हैं। अब तो 140 सिखों को भारत आने से भी रोक दिया है। जो धर्म धर्म के नाम पर अपना देश चलाने का दावा करता है, उसे धार्मिक यात्रा से डर लग रहा है सिखों की।
देखो जी, एक बात आपको स्पष्ट कह दे, इसके पीछे पाकिस्तान आईएसआई की पक्की चाल है। अभी वो शेरे पंजाब महाराजा रंजीत सिंह, जिनका कभी काबुल कंधार तक राज था और उनकी फौज के जरनैल थे हरि सिंह नलवा। कल तक माएँ कहती थी कंधार पाकिस्तान अफगानिस्तान में बच्चे सो जा, नलुआ आ गया। अभी पाकिस्तान ने करतारपुर साहब तो खोला, ननकाना साहब की यात्रा तो हम करते हैं, पर हमारी वो कौम का बहादुर जरनैल महाराजा रंजीत सिंह को स्टैचू को तोड़ तोड़ के तहस नहस करके रख दिया। ये पाकिस्तान खुद तो हार गया, 370 धारा हट गई, सर्जिकल ऑपरेशन हुए, पाकिस्तान के हिम्मत नहीं थी, तिरंगे तिरंगे लहराए गए 15 अगस्त को कश्मीर, जम्मू कश्मीर के अंदर। अब पाकिस्तान तालिबान के कंधे पे रख के बंदूक चलाना चाहता है, लड़े हमारे साथ, लड़ाइयां अब भी लड़ी लड़े, एक गोली चलाए सौ चलाए, पर तालिबानियों के कंधे पे रख के पाकिस्तान बंदूक चलाएगा। इसका मतलब खोखले दावे, खोखले बातें ये करके आगे तालिबान को, सिख हो या हमारा हिंदू भाई हो, उनको साथ ये जुल्म कर रहे हैं वहां पे। और हिंदुस्तान की सरकार ने पिछले समय पे उनको कोई ना कोई शंका जरूर थी कि कुछ ना कुछ ऐसा होगा, जितने भी बार हमारे सिख हिंदू भाई हैं कभी भी वापस आ सकते, हम सीने पे लगाएंगे, और लगाया। हिंदू सिख एक नौ मास का हमारा रिश्ता है, हम अलग नहीं हैं, हम नौ मास का रिश्ता है, हम लाएंगे, अवश्य लाएंगे। और इसके लिए मुझे पूरा यकीन है हमारी सरकार, हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री इसके लिए पूरा दिमाग लगा होगा, उनको लेके आएंगी। पर यह मैं जरूर आपको बता दूं, अभी आने वाले वक्त के अंदर ये तालिबान के कंधे पे रख के बार बार बंदूक चलाएंगे। हम जंग नहीं चाहते, हम लड़ाई नहीं चाहते, पर अगर किसी ने छेड़ा तो हिंदुस्तान आज पूरा तैयार खड़ा है। हम चाहते हैं हर देश में शांति हो, चाहे वो अफगानिस्तान हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे हिंदुस्तान हो, मानवता हर जगह पे है। पर किसी की मानवता को तोड़ने की कोशिश करेगा उसके लिए तो लड़ाई लड़नी पड़ेगी। आज आपने देखा किस तरीके से एयरपोर्ट के अंदर छोटे छोटे बच्चों को किस तरीके से तड़प के मारे जा रहे, बहनों के सुहाग उजड़ रहे, बच्चे यतीम हो रहे, खून की नदियां बह रही हैं, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, मानवता का कत्लेआम हो रहा है। और ये डिबेटों के अंदर, ये बड़े बड़े चैनलों के अंदर ये पाकिस्तान के लोग आके दांत निकाल के खुश होते हैं। कारण इनके अंदर मानवता के नाम की कुछ भी चीज नहीं है। ये वो लोग हैं पाकिस्तान के अंदर जो मानवता का खिलवाड़ होते हुए देख रहे हैं।
BITTA साहब,
देखो, <clears throat> सिरसा साहब तो काफी सालों से इस काम में बड़ा आगे रहते हैं, मदद करते हैं, संपर्क में रहते हैं, दिल से करते हैं सिरसा साहब। पर जो मेरी अभी बहन बता रही थी, पाकिस्तान और खालिस्तान की बात कर रहे थे। अभी पंजाब के अंदर एक जसवीर सिंह रोडे नाम का पुराना टेररिस्ट, उसका बेटा पकड़ा गया, टिफिन बम पकड़े गए, हथियार पकड़े गए, ड्रोन के जरिए कितना सामान अट-, अटारी बॉर्डर पे पकड़ा गया। अब पंजाब के जो टेररिस्ट जिन्होंने पंजाब के अंदर कत्लेआम किया, बेगुनाहों का खून किया, छत्तीस हजार बेगुनाहों का खून किया, परमजीत सिंह पंजवार, वधावा सिंह बब्बर पाकिस्तान की बगल में बैठे। इनको पूछना चाहूंगा, इस चैनल के जरिए अगर देखते होंगे ये खतरनाक आतंकवादी, इनकी ऐसी की तैसी। जब महाराजा रणजीत सिंह का स्टैचू, शेरे पंजाब सिख कौम का बहादुर जरनैल, उसको तोड़ दिया गया, कहां थे आप? ये सिख हैं, ये सिख कौम के गदार है, कौम पे कलंक लगाते हैं। सबसे बड़ा सवाल, अफगानिस्तान के अंदर कुछ समय पहले 25 बेगुनाह सिख मेरे भाई माओ के सामने, बेटियों के सामने, बाप के सामने एक दूसरे का गुरु ग्रंथ साहब विराजमान है वहां पे हमारे, उनका कत्लेआम कर दिया गया, खून की नदियां बहा दी गई। क्या वहां रहेंगे हमारे सिख या हिंदू समाज के लोग? वहां पे रहेंगे? क्या पाकिस्तान में सुरक्षित हैं? क्या अफगानिस्तान में सुरक्षित हैं? क्या उन कत्लेआम जो गुरु ग्रंथ साहब विराजमान के सामने गोलियां चलाई गई, क्या उनका को अभी तक पता चला कौन रहेगा वहां पे? इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट को, इन हालातों को देख के किसी भी तरीके से हिंदू हो या सिख भाई हो या कोई अफगानी भी हो जो हिंदुस्तान से प्रेम करता है, हिंदुस्तान ने हमेशा उनका साथ दिया है, हमेशा। आज वहां के जो राष्ट्रपति जिनको फांसी पे चढ़ाया गया, आज उनकी पत्नी हिंदुस्तान में, उनको सरकारी कोठी है, उसके जेड प्लस सुरक्षा है, उनका ध्यान रखते हैं। आज सरकार को इस मुद्दे के ऊपर बड़ा सीरियस होके, सिरसा साहब हैं, जिम्मेदार लोग हैं, ऐसे जिम्मेदार जो हैं उनसे बात करें, पंजाब में जथेदार साहब हैं अकाल तख्त के, उनसे बात करें, एक मीटिंग बुला के इसकी चर्चा हो, ऐसा ना हो कि वक्त गुजर जाए और कोई बहुत बड़ा हादसा हो जाए।